Hello friends, welcome back to my channel U K video world. दोस्तों, आज फिर से हम आपके लिए लेकर आए हैं एक नया बिजनेस आइडिया। तो आज जिस बिजनेस आइडिया के बारे में हम आपको बताएंगे वो है vehicle pollution check centre, यानी वाहन प्रदूषण जांच केंद्र। तो चलिए बताते हैं आपको इससे जुड़ी हुई सारी जानकारी, और पूरी जानकारी के लिए आप इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए। आज के टाइम में वाहन प्रदूषण जांच केंद्र की जो डिमांड है वो लगभग सभी जगहों पर जो है दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है, और इसका मेन जो रीज़न है वो है इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा जारी किया गया नया वाहन एक्ट। वाहन मालिकों के पास जो है उनके वाहन का प्रदूषण जांच प्रमाण पत्र होना भी ज़रूरी है। तो ऐसे में अगर आप अपना वाहन प्रदूषण जांच केंद्र खोलते हैं तो हर महीने आप जो है चालीस से पचास हजार रुपए तक की अर्निंग कर सकते हैं। तो चलिए अब आपको बताते हैं कि वाहन प्रदूषण जांच केंद्र सबसे पहले है क्या। तो प्रदूषण जांच केंद्र के जरिए सारे जो भी वाहन मालिक या चालक हैं वो अपने वाहन का प्रदूषण सर्टिफिकेट बनवा सकते हैं। इस सर्टिफिकेट के जरिए पता चलता है कि कौन सा वाहन जो है वो वातावरण को कितना प्रदूषित कर रहा है। तो वाहन के जितने भी दस्तावेज बनाने ज़रूरी हैं उनमें से वाहन प्रदूषण सर्टिफिकेट का भी एक अहम स्थान है, और सिर्फ प्रदूषण जांच केंद्र के द्वारा ही ये सर्टिफिकेट जो है आपका बनाया जा सकता है। अब बात कर लेते हैं वाहन प्रदूषण जांच केंद्र खोलने के लिए ज़रूरी शर्तें क्या हैं, कौन-कौन सी कंडीशंस जो है आपको फुलफिल उसके लिए करनी होंगी। अगर आप प्रदूषण जांच केंद्र खोलना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको जो भी आपके नज़दीकी आर टी ओ ऑफिस होगा वहां से आपको नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट जो है बनवाना होगा। और इस जांच केंद्र को आप किसी भी पेट्रोल पंप या जो ऑटोमोबाइल वर्कशॉप होती है वहां पर जो है इजीली खोल सकते हैं। और वाहन प्रदूषण जांच केंद्र का लाइसेंस प्राप्त करने के बाद इसे एक वर्ष के बाद आपको फिर से रिन्यू कराना होगा। और आपका जो प्रदूषण जांच केंद्र है उसका जो केबिन है वो पीले रंग का होना चाहिए, और उसकी जो लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई है वो ढाई मीटर और दो दो मीटर जो है होनी ज़रूरी है। आपके प्रदूषण जांच केंद्र में आपके लाइसेंस का जो नंबर है वो दर्ज होना भी ज़रूरी है। और आप जब भी किसी वाहन या वाहन चालक या मालिक को अपने केंद्र से प्रदूषण सर्टिफिकेट जारी करेंगे तो उसमें आपको सरकार के द्वारा प्रदान किया गया जो स्टिकर है वो लगाना ज़रूरी होगा। और आप जितने भी वाहनों को अपने प्रदूषण केंद्र के माध्यम से सर्टिफिकेट जारी करेंगे उन सभी वाहनों की डिटेल्स आपको एक वर्ष तक सुरक्षित रखनी होगी। और प्रदूषण जांच केंद्र का सर्टिफिकेट जिस भी व्यक्ति के नाम पे जारी किया जाएगा सिर्फ वही व्यक्ति जो है वाहन के प्रदूषण की जांच करेगा और वाहन चालक को सर्टिफिकेट जो है प्रदान करने का काम करेगा। अब बात कर लेते हैं वाहन प्रदूषण जांच केंद्र का जो लाइसेंस है वो आप कैसे बनवा सकते हैं। तो उसके लिए आपको क्या करना होगा, अगर आप एक आम नागरिक हैं तो आप व्हीकल pollution सेंटर खोलने के लिए अपने जो नज़दीकी रीजनल ट्रांसपोर्ट ऑफिस है यानी कि जो आर टी ओ है वहाँ पर जाकर आप वाहन प्रदूषण जांच केंद्र लाइसेंस बनवाने के लिए आवेदन कर सकते हैं।
और अगर आप एक मौजूदा C S C V L E हैं, यानी कि common service centre village level entrepreneur अगर आप हैं, तो आप डिजिटल सेवा पोर्टल यूज़र हैं, तो आप ये वाहन प्रदूषण जांच केंद्र खोलने के लिए सी एस सी पोर्टल पे भी आवेदन कर सकते हैं। इससे क्या फ़ायदा होगा कि आपको कहीं भागदौड़ करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन इसका एक नुकसान ये हो जाएगा आपको कि आपके कमीशन में से सी एस सी और आपकी जो है अस्सी बीस की साझेदारी होगी। मतलब कि अगर आपको सौ रुपये की कमाई हो रही है तो उसमें से बीस रुपये आपको सी एस सी को देने होंगे और अस्सी रुपये आपके पास आएंगे। इसके अलावा आप वाहन प्रदूषण जांच केंद्र खोलने के लिए कहीं से भी ऑनलाइन आवेदन भी कर सकते हैं। अब बात आती है कि आप कहाँ पर अपना वाहन प्रदूषण जांच केंद्र खोलें। तो आप वाहन प्रदूषण जांच केंद्र जो है किसी पेट्रोल पंप के पास खोल सकते हैं, या किसी भी मोटर वर्कशॉप, स्कूटर वर्कशॉप के पास खोल सकते हैं, या फिर किसी ऑटोमोबाइल वर्कशॉप के पास खोल सकते हैं, या इसके अलावा C S C common service जो सेंटर होता है वहाँ पर भी आप अपना वाहन प्रदूषण जांच केंद्र खोल सकते हैं। अब बात कर लेते हैं साइज क्या होना चाहिए। मतलब आपने अगर अपना केंद्र खोलना है वाहन प्रदूषण जांच केंद्र, तो उसका क्या साइज आपका होना चाहिए केबिन का। तो जब आप इसको खोलेंगे तो एक केबिन या काउंटर बनाना होता है, तो उसके लिए सरकार ने कुछ मानक निर्धारित किए हैं। उसके अनुसार लंबाई जो है वो ढाई मीटर होनी चाहिए, चौड़ाई उसकी दो मीटर होनी चाहिए, ऊंचाई दो मीटर होनी चाहिए और जो रंग है उसका वो पीला होना चाहिए। उसके अलावा लाइसेंस नंबर, नियम और शर्तों के साथ शुल्क केबिन पर जो है डिस्प्ले करना भी ज़रूरी होता है। इसके बाद बात आती है आपको इसमें इन्वेस्टमेंट क्या क्या करना होगा और कितने आपको इक्विपमेंट्स की जो है इसमें ज़रूरत होगी। तो वाहन प्रदूषण जांच केंद्र जब आप खोलेंगे तो आपको कुछ इक्विपमेंट्स की ज़रूरत पड़ेगी जिसके आधार पर आप जो है सर्टिफिकेट जारी करेंगे। तो इसके लिए जो आपको उपकरण चाहिए उनमें आपका आता है एक लैपटॉप या फिर कंप्यूटर, एक अच्छी स्पीड वाला internet connection, U S B web camera, एक पावर सप्लाई, स्मोक एनालाइजर और उसके अलावा एक इंकजेट प्रिंटर की भी आपको ज़रूरत पड़ेगी। अब बात कर लेते हैं वाहन प्रदूषण जांच केंद्र कौन खोल सकता है। तो कोई भी व्यक्ति, संस्था या सोसाइटी जो है एक वाहन प्रदूषण जांच केंद्र को खोल सकती है। अठारह साल से ऊपर का कोई भी इंसान, कोई फर्म, सोसाइटी, ट्रस्ट, कंपनी या C S C V L E जो है इसको आराम से खोल सकते हैं। अब इसके बाद आती है बात कि क्या पात्रता होनी चाहिए, यानी क्या आपकी एलिजिबिलिटी होनी चाहिए अगर आप एक vehicle pollution check centre खोलना चाहते हैं। तो इसके लिए ऑपरेटर या ओनर के पास जो है निम्न में जो है I T I diploma होना चाहिए, automobile engineering, motor mechanic, auto mechanics, scooter mechanics या फिर डीजल मैकेनिक्स। इसके बाद बात आती है डेटा रिकॉर्ड और कंडीशंस क्या क्या हैं। तो जब भी आपके पास कोई अपना सर्टिफिकेट बनवाने आता है तो उनका जो डेटा है वो कंप्यूटर पे आपको फीड करना होगा और एक साल तक आपको उस डेटा को रिकॉर्ड करके रखना होगा, मतलब अपने पास वो रिकॉर्ड रखना आपके लिए ज़रूरी होगा। और उसके अलावा आपको दैनिक रिकॉर्ड रिपोर्ट जो है वो अपना जो संबंधित आपका आर टी ओ ऑफिस होगा वहाँ पे जमा करना होगा। और ये आपको ध्यान देना होगा कि आप उसी स्थान पर संचालित कर सकते हैं अपना जो ये आ, सेंटर है जहाँ के लिए आपको लाइसेंस जारी किया गया है, मतलब कहीं भी नहीं खोल सकते हैं इसको। और साथ ही इसकी सब ब्रांचेज नहीं खोल सकते या फिर आप किसी थर्ड पार्टी को इस काम को करने के लिए किसी दूसरी जगह नियुक्त नहीं कर सकते और ना ही इसे किराए पर दे सकते हैं। इसके बाद बात आती है आपने किस तरह से जिनका सर्टिफिकेट आप जारी करेंगे उनके लिए चार्जेस क्या हैं कस्टमर के लिए। तो जब भी आप वाहन प्रदूषण जांच सर्टिफिकेट बनाएंगे तो आपको प्रदूषण जांच की एक रसीद देनी होगी कस्टमर को, जो कि कंप्यूटर से जारी की जाएगी और अपने स्टेट के हिसाब से आपको उनसे शुल्क वसूल करना होगा। और सब कुछ कंप्यूटराइज्ड होगा एक सिग्नेचर को छोड़कर। और हर राज्य के लिए जो इसके चार्जेस हैं वो अलग अलग हैं। राज्य के आधार पे जो है प्रति वाहन पचास से सौ रुपये तक का इसमें जो है शुल्क आप वसूल कर सकते हैं। इसके बाद बात आती है कि आप कैसे इसका लाइसेंस ले सकते हैं और कैसे इसका रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। तो ये आपको पहले ही बता दिया है कि जब आपको अगर इसका लाइसेंस लेना है तो इसके लिए आपको अपने नज़दीकी आर टी ओ ऑफिस में जाकर अपना जो है सारा विवरण देना होगा। और रजिस्ट्रेशन की जो प्रक्रिया है वो pollution टेस्टिंग सेंटर की जो ऑफिशियल वेबसाइट है वहाँ पर आपको मिल जाएगी कि कैसे आप रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। आप अपने बिजनेस की शुरुआत करने जा रहे हैं तो उसके लिए आपको जी एस टी नंबर लेने के लिए भी जी एस टी रजिस्ट्रेशन कराना ज़रूरी होगा। अब बात कर लेते हैं कितना आपको इसमें इन्वेस्टमेंट करना होगा। तो जब आप वाहन प्रदूषण जांच केंद्र खोलने जा रहे हैं, स्टार्ट कर रहे हैं, तो आपको कुछ ज़्यादा इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत तो नहीं पड़ेगी। आप बहुत कम इन्वेस्टमेंट में जो है इसे इजीली स्टार्ट करके अच्छी अर्निंग अपनी कर सकते हैं। और इसके लिए आपको सबसे पहले एक स्थान की ज़रूरत पड़ेगी जहां पर आप अपना केबिन लगाएंगे। वो आपको पहले ही बता दिया है कि कौन कौन सी जगहों पर आप अपना ये जो सेंटर है वो खोल सकते हैं। उसके बाद आपको आर टी ओ ऑफिस में जाकर अपना लाइसेंस प्राप्त करना पड़ेगा और रजिस्ट्रेशन कराने के लिए आप इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके जो है ऑनलाइन आवेदन भी कर सकते हैं। अब बात कर लेते हैं इन्वेस्टमेंट आपको कितना करना होगा। तो आ, हमारे देश में जो है हर एक स्टेट के लिए इसकी जो फीस है वो अलग अलग निर्धारित की गई है। अगर हम दिल्ली एन सी आर की बात करते हैं तो यहाँ पर आपको सिक्योरिटी शुल्क के रूप में जो है पाँच हज़ार और लाइसेंस शुल्क जो है वो पाँच हज़ार देना होगा। यानी कि दिल्ली एन सी आर में आप कहीं पर भी सिर्फ दस हज़ार रुपये के निवेश करके जो है अपना वाहन प्रदूषण जांच केंद्र आसानी से खोल सकते हैं। हर एक स्टेट के हिसाब से फीस जो है अलग अलग निर्धारित की गई है, तो आप अपने स्टेट के हिसाब से आ, फीस पता करके जो है अपना केंद्र ये खोल सकते हैं। अब बात करते हैं आपको इससे कितना प्रॉफिट हो सकता है, यानी कितनी आप अर्निंग कर सकते हैं। तो ये डिपेंड करता है आपने किस जगह पर इसको खोला है। मतलब अगर आपने कहीं शहर में इसको खोला है जहाँ प्रतिदिन खूब ज़्यादा गाड़ियाँ आती हैं तो वहाँ पर आपको जाहिर सी बात है ज़्यादा कमाई होगी। और अगर आपने इसे छोटे शहरों या कस्बों में खोला है और वहाँ पे भी लगभग पच्चीस से तीस वाहन तो आ ही जाते हैं, तो आपको पच्चीस सौ से तीन हज़ार रुपये की जो है डेली अर्निंग आराम से हो जाएगी। और अगर अच्छी लोकेशन की बात करें तो वहाँ पर साठ से अस्सी वाहन भी अगर आते हैं तो फिर आपको डेली छः हज़ार से आठ हज़ार तक की इनकम आराम से जो है इसमें हो सकती है। तो टोटली जो इसका मतलब प्रॉफिट होगा, जो अर्निंग होगी आपकी, वो डिपेंड करेगी कि आपने किस लोकेशन पे अपना सेंटर जो है वो स्टार्ट किया है। इसके बाद है इसके रिस्क क्या है, मतलब अगर आप इस बिजनेस में इन्वेस्ट करते हैं तो क्या-क्या रिस्क जो है उससे एसोसिएटेड हैं। तो अगर हम बात करें रिस्क की तो ऐसा कोई इसमें जोखिम नहीं है, क्योंकि ये एक ऐसा व्यवसाय है जिसकी डिमांड जो है वो चाहे ग्रामीण क्षेत्र हो या शहरी क्षेत्र हो, दोनों ही जगह है। और साथ ही डिमांड जो है बढ़ती ही जा रही है, कम नहीं हो रही है। समय के साथ साथ जो है इसकी डिमांड में इजाफा ही होगा। तो इस व्यवसाय को शुरू करने से आप दो तरह की जो है काम करेंगे। पहला तो आप लोगों का जो वाहन सर्टिफिकेट है उससे रिलेटेड जो भी परेशानी है उसको सॉल्व कर रहे हैं। साथ ही दूसरा काम आप ये कर रहे हैं कि इसके ज़रिए आपकी जो है अच्छी खासी इनकम भी जो है आपकी हो जाएगी। तो ये था हमारा आज का वीडियो। अगर आपको इस बिजनेस से रिलेटेड कोई भी जानकारी और चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और इसी तरह नए नए बिजनेस आइडियाज़ को पाते रहने के लिए हमारे चैनल यूके वीडियो वर्ल्ड को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। और इस वीडियो को देखने के लिए thank you very much.